सेकुलर झंडा लगाकर कुछ लोग कम्युनल एजेंडा चला रहे हैं।
सारी दुविधा प्रतिशत पर है, सच कितना बोला जाए। अब गूँगे बता रहे हैं हमको मुँह कितना खोला जाए।
बहुत शानदार।
मुख खोलने से पहले आँखें खोलिए।
कश्मीर फाइल तेज रोशनी है।
मैंने मैंने ये कहा
आपको लग रहा है कि murtaza abbasi तेज रोशनी है। आपको लग रहा है कि करौली में जो पत्थर चले हिंदू शोभा यात्रा पे वो सब तेज रोशनी है।
हिंदुस्तान में इस वक्त मुसलमान वो चारा है जिसको दिखाकर भाजपा हिंदुओं का शिकार कर रही है। अमीश जी
हिजाब का अर्थ होता है दीवार। इन मुल्लाओं को दीवारों में चुन के हिजाबों में बंद करके खत्म कर दो, इनका दम टूट जाए।
अमीश जी
दस हजार करोड़ Sambit Patra बदल नहीं सकते।
हिंदुस्तान रहेगा रहेगा रहेगा।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूँ amish devgan. सेकुलर झंडा और कम्युनल एजेंडा, यकीन मानिए ये नाम देते हुए हमें कई बार सोचना पड़ा, क्योंकि अगर देश में कुछ लोग वाकई ऐसे हालात बनाने की कोशिश में जुटे हुए हैं तो ये लोकतंत्र के लिए, मेरे देश के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। राजस्थान में फरमान जारी होता है कि रमजान चल रहा है, इसलिए मुस्लिम इलाकों में बिजली कटौती ना की जाए। हालाँकि जब विवाद हुआ तो फैसले में बदलाव भी करना पड़ा। हिजाब के विवाद में कट्टर इस्लामिक संगठन, आतंकी संगठन अलकायदा का सरगना कूद पड़ा। कुछ लोग उसके भी सुर में सुर मिलाने लगे। murtaza abbasi आतंकी घटना को अंजाम देने के लिए गया, गोरखनाथ मंदिर पहुँचा तो कुछ लोग उसे भी कवर फायर देने में मैदान में कूद पड़े। कहा गया कि इसकी मानसिक हालत ठीक नहीं है। अखिलेश यादव की पार्टी के सांसद शफीकुर रहमान बर्क अलग ही एजेंडा चला रहे हैं। वो कह रहे हैं कि बच्ची जब बड़ी हो जाए तो उसे बुरके में रखना ही होगा, तभी वो कंट्रोल में रहती है। लाउड स्पीकर पर अजान का मुद्दा उठा तो इसे भी शफीकुर रहमान बर्क अखंड पाठ से जोड़ने में जुट गए और कहा कि 24 घंटे अखंड पाठ भी तो होता है, उस पर कोई नहीं सवाल खड़ा करता, लेकिन लाउड स्पीकर पर 4-5 मिनट आजान क्या हो जाती है, इन सबको दिक्कत हो जाती है। करौली में शोभा यात्रा पर हमला हुआ तो कुछ लोग ये कहने लगे कि बिना परमिशन के शोभा यात्रा क्यों निकाली गई, ये गलती थी। सवाल है कि मंजूरी ना ली गई हो तो उन पर हमला करना क्या जायज है, पत्थर बरसाना क्या जायज है? आखिर देश में कट्टरवाद का जहर कौन घोल रहा है? Rahul Gandhi अपना एजेंडा चला रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इस देश में कई देश बन गए हैं। आज इसी मुद्दे पर होगी जनता के बीच देश की सबसे बड़ी बहस, देश की नंबर वन डिबेट, सेकुलर झंडा, कम्युनल एजेंडा। आज का विषय यही है।
साथ जुल्म हो रहा है।
فانهدت الأصنام فوق الراكعين.
बच्ची बड़ी होने लगे, जवान होने लगे तो उसको हिजाब में रहना चाहिए।
एक केमिकल इंजीनियर अल्लाह अकबर के नारों के साथ गोरखनाथ मंदिर पर हमले की कोशिश करता है। एक बालिया बयान देता है कि मुसलमानों पर अत्याचार हो रहे हैं, इसीलिए वो मरने और मारने आया था। लेकिन इसके बावजूद एक जमात इसे मानसिक रोगी साबित कर सियासी सेकुलरिज्म के झंडे को बुलंद करने की कोशिश कर रहा है।
जस्टिफाई करने का कि ऐसा भी है कि हाँ भाई देखो सी एन आर सी भी कर रहे हैं, मुसलमानों के साथ जुल्म हो रहा है, कोई कर्नाटक में ये हो रहा हो रहा तो हम अब कोई नहीं करेगा। तो मतलब उस तरह से मैं सोच के मैं बोला कि अब फिर थक गया सोच मैं बोला कर ही दो भाई।
साइकेट्रिक प्रॉब्लम थी, बाइपोलर इश्यूज हैं उसके साथ, मुझे लगता है वो पहलू भी देखना पड़ेगा। और बीजेपी तो वो पार्टी है जो बात को न जाने कितना खींच देती है।
श्री अखिलेश यादव जी और समाजवादी पार्टी, इनका रिश्ता नाता जैसे आतंकवादियों के साथ पहले से प्रकट होता रहा है। आतंकवादी हमले हुए थे।
तथ्य यह है कि एटीएस ने अपनी जांच में कई ऐसी कड़ियों को तलाश किया है जिससे पता चलता है कि कैसे murtaza आईएसआईएस का मुरीद है और वो खुद भी सीरिया जाने की फिराक में था। लेकिन सेकुलरिज्म का एक तरफा राग जारी है। तब भी जब अलकायदा चीफ जवाहिरी ने हिजाब विवाद में भारत की न्यायपालिका की बुराई की।
في القدس في كشمير كل المؤمنين، فانهدت الأصنام فوق الراكعين وانهارت الأحجار فوق العابدين وتصدعت لما رأتني لا ألين. وأوشك كبري للفاتحين.
राजस्थान के करौली में मुस्लिम मोहल्लों से गुजर रही हिंदुओं की शोभा यात्रा पर पथराव होता है, लेकिन इसका दोष राज्य के मुखिया ने प्रधानमंत्री मोदी पर डाल दिया, वो भी सेकुलरिज्म के नाम पर।
ये आग लगाने के लिए आते हैं, पूरे देश में आग लगा रहे हैं। आए आग लग गई। जेपी नड्डा का जी आना, अमित शाह जी आने वाले हैं, तो बीजेपी अभी से ही राजस्थान को इलेक्शन मोड पे ले आई है। हिंदू मुस्लिम कर दिया देश के अंदर। इन्होंने ये घिनौना काम किया है। प्रधानमंत्री को चाहिए आगे आगे नेशन को संबोधित करे।
पत्थर थे, लोग थे, तो मुझे लगता है कि ये सारा कांग्रेस पार्टी के मुख्यमंत्री के संरक्षण में, उनकी जानकारी में हुआ है।
इतना ही नहीं, राजस्थान सरकार ने रमजान में मुस्लिम मोहल्लों की बिजली कटौती पर रोक का आदेश भी जारी किया। हालांकि किरकिरी हुई तो कहा गया कि आदेश का फायदा अब सबको होगा। सवाल यह है कि क्या सेकुलरिज्म का एक तरफा राग संविधान पर चोट नहीं? आज इसी मुद्दे पर होगी सबसे बड़ी चर्चा।
तो अब इस चर्चा की शुरुआत करता हूं। मेरे साथ कौन कौन मेहमान जुड़ रहे हैं, जोरदार तालियों से स्वागत करिए। Sambit Patra है, बीजेपी के नेता हैं, प्रवक्ता हैं, अभिनंदन है उनका। मेरे साथ इस चर्चा में तस्लीम रहमानी जुड़ रहे हैं, अध्यक्ष एमपी से आए के, उनका अभिनंदन है। अंसार रजा है, गरीब नवाज फाउंडेशन के, उनका अभिनंदन है, जाने माने मुस्लिम स्कॉलर है, चिंतक है। मेरे साथ अमीना शेरवानी है, सामाजिक कार्यकर्ता, उनका भी अभिनंदन है। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है इस चर्चा के अंदर। लेकिन Sambit Patra, इस देश को बांटा जा रहा है। भारत पहले एक देश हुआ करता था, अब इसमें अलग अलग देश बन गए हैं। सेकुलर झंडा है लेकिन कम्युनल एजेंडा है। क्या कहना चाहते हैं? Rahul Gandhi को तो ऐसा लगता है, Rahul Gandhi को तो ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिनों में देश में बहुत झगड़े होंगे।
देखिए, Rahul Gandhi को मुझे लगता है अब seriously लेने की आवश्यकता नहीं है। कांग्रेस पार्टी खुद ही Rahul Gandhi को अब seriously लेती नहीं है, ना उनके पास कोई झंडा है ना डंडा है, कुछ भी नहीं शेष रह गया कांग्रेस पार्टी का। Rahul Gandhi तो ऐसा अनर्गल शुरू से ही बोलते थे। याद करिए 2014 से पहले बोलते थे मोदी जी अगर प्रधानमंत्री बन गए तो 40,000 मुस्लिम मुसलमानों का कत्लेआम हो जाएगा। पता नहीं कहाँ से ये फिगर लाते थे। खुद Rahul Gandhi यह भी कहते थे कि मोदी को डंडे पड़ेंगे, युवक जो है छः महीने के अंदर उनको डंडे मारना शुरू कर देंगे। 19 के चुनाव से पहले बोल रहे थे। ये इतना भविष्यवाणी करना जानते हैं, दो साल बाद पता नहीं देश में क्या हो जाएगा, इतनी भविष्यवाणी कर सकते हैं तो ज्योतिषी का दुकान खोलना चाहिए या अध्यक्ष अध्यक्ष के जो रेस में वो हैं वो समाप्त करना चाहिए। दूसरी बात, देश का विभाजन उनके ही परिवार के सदस्य जवाहरलाल नेहरू के कारण आज से कई वर्षों पूर्व, 75 वर्षों पूर्व हो चुका है।
जी। सैंतालीस।
1947 में जवाहरलाल नेहरू जी के एम्बिशन के कारण कि मुझे ही देश का प्रथम प्रधानमंत्री बनना है, देश का विभाजन जिन्ना ने करवाया, टू नेशन।
पर Rahul गांधी कह रहे हैं क्या एक बार फिर देश का विभाजन होगा?
यही तो वो चाहते हैं। आप एक बात याद, नहीं नहीं, ये आरोप नहीं है, ये उनके मन का हकीकत है।
यह बहुत बड़ा आरोप है उनका। कैसे?
देखिए, जवाहरलाल नेहरू जी का एम्बिशन था कि मैं ही इस देश का प्रथम प्रधानमंत्री बनूं, उनको जिन्ना मिल गया। स्वाभाविक रूप से जिन्ना और जवाहरलाल नेहरू दोनों के एम्बिशन के कारण, टू न्यू नेशन थ्योरी के कारण आज देश विभाजित है।
जी।
अगर गांधी परिवार को लगता है कि उनको किसी भी कीमत पर सत्ता पर आसीन होना है तो मेरी एक बात आप याद रखिए, अगर देश को विभाजित करके तुष्टिकरण की राजनीति के माध्यम से पुनः उस इतिहास को दोहराना पड़े तो Rahul Gandhi और गांधी परिवार उससे भी पीछे नहीं हटेंगे।
जी जी जी, ये बड़ा आरोप है। तस्लीम रहमानी, मैं आपका रुख करता हूं। तस्लीम रहमानी, बीते पंद्रह दिनों के अंदर बहुत सी ऐसी घटनाएं हुई हैं जो ये बताती हैं कि इस देश के अंदर सेकुलर झंडा कुछ लोग लगाकर कम्युनल एजेंडा चला रहे हैं। चाहे वो हिजाब में अल जवाहिरी अल कायदा की एंट्री हो, चाहे वो murtaza abbasi का पकड़े जाना हो और फिर कुछ लोगों का उसको डिफेंड करना हो कि हो सकता है मानसिक रूप से बीमार हो, और प्रूफ और सर्टिफिकेट भी दे रहे हो। क्या कहना चाहते हैं आप? चाहे वो राजस्थान का करौली हो, चाहे राजस्थान में एक तरफा रमजान के लिए फरमान हो बिजली विभाग का।
देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि इस मुल्क में कम्युनल एजेंडा चलाया जा रहा है और जानबूझ के चलाया जा रहा है और आठ साल से चल तो बहुत ज़्यादा चलाया जा रहा है।
आठ साल से चल रहा है,
आठ साल से पर्टिकुलरली बहुत ज़्यादा चलाया जा रहा है। मुझे मालूम नहीं क्यों चलाया जा रहा है, क्या चाहते हैं।
मतलब 2014 के बाद से।
उसके बाद तो आप देखिए, आप टेलीविजन को मैं डॉक्यूमेंटेड कर देता हूँ इसे, टेलीविजन की डिबेट्स आप उठा के देख लीजिए, आठ साल से रोजाना किसी न किसी कम्युनल एजेंडा पर इस मुल्क के तमाम चैनल डिबेट करते हैं जो इससे पहले नहीं हुआ करते था।
अच्छा,
बड़ी शालीन और मुल्क के मुद्दों पर हुआ करती थी, कभी कभार किसी कोई कम्युनल फ्लेयर अप कहीं हुआ तो डिबेट होती थी, वरना नहीं होती थी। लेकिन अब आप देखिए, सारा देश देख सकता है कि आठ साल में जिस तरह, तो ये कम्युनल फ्लेयर अप इस देश में चल रहा है, ये इंटेंशनल है, ये फैब्रिकेटेड है, ये सत्ता के वो लोग कर रहे हैं जिनको सत्ता किसी दूसरे नाम पे मिल नहीं सकती, जिनका कोई इतिहास नहीं है, जिनका कोई एजेंडा नहीं है, जिनके पास कोई आइडियोलॉजी नहीं है, जिनके पास कोई प्रोग्राम नहीं है विस्तार का और डेवलपमेंट का, उनके पास ये एजेंडा है कम्युनलाइजेशन का, डिवाइड का, पोलराइजेशन।
आप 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 आपकी जो मैं बात को कौन कौन कर रहा है? एक जी रहमानी साहब, आप आप, आप मैं, मेरे को आप, मैं आपको आगे और।